नमस्कार, स्वागत है आपका C I T N C R T द्वारा प्रसारित लाइव प्रोग्राम में। आज हमारे साथ उपस्थित हैं Dr. Neelkanth Kumar जी। स्वागत है सर आपका। और आज हम जिस विषय पर चर्चा करेंगे वो है कविता शिक्षण समसामयिक संदर्भ।
धन्यवाद अलका जी।
तो समसामयिक संदर्भ में हम, हम कविता शिक्षण की बात करेंगे। तो सर सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि आखिर क्लासरूम में हम परीक्षा के दृष्टि से पाठ्य पुस्तक में कविताएँ होती क्यों हैं? पाठ्य पुस्तक में कविताएँ होने का क्या मकसद है?
धन्यवाद अलका जी और इस विषय पर बात करने के लिए और इस कार्यक्रम से जुड़े सभी दर्शकों का अभिवादन। जिस विषय पर आज हम लोग बात करने जा रहे हैं वो है कविता शिक्षण समसामयिक संदर्भ। समसामयिक संदर्भ इसलिए रखा गया है क्योंकि इससे पहले भी कविता पर हम लोग बातचीत कर चुके हैं और इसी स्टूडियो में हमने कविता पर विचार विमर्श किया है पहले भी, लेकिन उन विमर्शों में, उन चर्चाओं में कुछ बातें छूट गई थी।
जी जी। हम्म हम्म। बिल्कुल, हाँ।
जैसे कविता को रचनात्मक रूप से प्रस्तुत करने के साथ-साथ रचनात्मक रूप से उसका हम आकलन कैसे करें, एक बात।
हम्म हम्म। हम्म।
दूसरी बात, हर कक्षा के अनुसार अब जो NCERT ने डॉक्यूमेंट तैयार किया है लर्निंग आउटकम, सीखने के प्रतिफल, उसके अनुसार सीखने के प्रतिफल तय कर दिए गए हैं।
जी। हम्म
तो सीखने के प्रतिफल को भी ध्यान में रखते हुए हम कविता पढ़ने पढ़ाने के तौर तरीकों को कैसे सामने लाएं, ये।
हम्म। हम्म हम्म।
और तीसरी बात ये कि जो वर्तमान तौर तरीके हैं जैसे आईसीटी का उपयोग या और क्यूआर कोड का उपयोग, इस तरह की तमाम चीज़ें जो अब कुछ दिनों में सामने आई हैं, उन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए कविता के संदर्भ में चर्चा की जाए, इसलिए समसामयिक संदर्भ की बात की गई है अलका जी।
हम्म हम्म। जी।
तो एक कारण तो ये है समसामयिक संदर्भ कहने का।
हम्म हम्म।
दूसरी बात ये कि कविता पर चर्चा करते हुए अक्सर दो तीन बातों को हम लोग भूल जाते हैं या इतना अवकाश नहीं हो, इतना अवकाश नहीं होता है कि विस्तार से हम उस पर चर्चा कर पाएं, खास करके कविता की संरचना और कविता की अवधारणा को लेकर।
हम्म। अनदेखा भी कर देते हैं। जी। हम्म हम्म हम्म। जी।
और कविता की संरचना और कविता की अवधारणा को समझे बगैर आप कविता शिक्षण के उद्देश्य को भी ठीक से समझ नहीं सकते, सीखने के प्रतिफल को भी ठीक से आप एक्सक्यूट अपने कक्षा में शिक्षण के दौरान लागू नहीं कर सकते।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म
इसलिए उस पर स्पष्टता होना, क्लियरिटी होना बहुत ज़रूरी है। तो आज के इस प्रेजेंटेशन में आ, मैं कोशिश करूँगा कि कविता के बारे में जो हमारी अब तक की अवधारणा है उनकी मूल बातों को ध्यान में रखते हुए एक संक्षिप्त चर्चा दर्शकों के साथ, श्रोताओं के साथ हम करें।
जी।
उसके लिए एक स्लाइड भी तैयार किया है आ, कि प्राचीन काल संस्कृत से लेकर और अंग्रेजी तक में कविता को लेकर किस तरह से धारणाएं बदली हैं और इन धारणाओं में, इन परिभाषाओं में किन बातों पर मुख्य रूप से विद्वानों, आलोचकों द्वारा बल दिया गया है।
जी। हम्म हम्म।
आप चाहें तो उस स्लाइड को चलाएं, हमारे समक्ष है, आप क्लिक कर दें और दर्शक सुनेंगे, साथ साथ हम आप चाहें तो उसको पढ़ भी दें।
जी।
संस्कृत वाला हिस्सा मैं पढ़ रहा हूँ और <laughs> बाकी का हिस्सा आप उसको पढ़ें।
जी। जी। तो जानते हैं क्या है कविता संस्कृत में?
स, जी। शब्दार्थो सहितो काव्यम गद्यम पद्यम च तद्विधा, ये भामह ने कहा है कविता को।
जी। हम्म हम्म।
ननु शब्दार्थो काव्यम रुद्रट द्वारा कहा गया है।
हम्म
इसी तरह से शब्दार्थ शरीरम तावत काव्यम, ये आनंदवर्धन द्वारा दी गई परिभाषा है।
हम्म।
वाक्यम रसात्मकम काव्यम आचार्य विश्वनाथ, रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम पंडित राज जगन्नाथ।
हम्म हम्म जी।
अब
अब हिंदी आलोचकों के अनुसार कविता का अर्थ जानते हैं। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है, अंतःकरण की वृत्तियों के चित्र का नाम कविता है। मनोभाव शब्दों का रूप धारण करते हैं, वही कविता है, चाहे वह पद्यात्मक हो या गद्यात्मक। ये कहा है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार कविता जीवन और जगत की अभिव्यक्ति है। और इसी तरह से उन्होंने आगे कहा है, जिस प्रकार आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की उसी मुक्ति साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती है उसे कविता कहते हैं। सुमित्रानंदन पंत जी ने कहा है कि कविता हमारे परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। इसके अतिरिक्त और हिंदी आलोचकों के अनुसार डॉक्टर नगेंद्र जी ने कहा है, रसात्मक शब्दार्थ काव्य है और उसकी छंदोमयी विशिष्ट विधा आधुनिक अर्थ में कविता है। धूमिल जी के अनुसार कविता भाषा में आदमी होने की तमीज है। और अज्ञेय जी ने कहा है, कविता सबसे पहले और अंत में शब्द है।
अब हम थोड़ा हिंदी आलोचकों के आगे बढ़ते हैं और पाश्चात्य आलोचकों की परिभाषाओं पर विचार करते हैं।
जी जी।
तो ड्राइडन जी ने कहा है, कविता सुस्पष्ट शब्दों में व्यक्त संगीत है। जॉनसन ने कहा है, कविता छंदोमयी वाणी है। मैथ्यू आर्नल्ड जी ने कहा है, काव्य अपने मूल रूप में जीवन की आलोचना है। वर्ड्सवर्थ ने कहा, प्रबल मनोभावों का सहज उच्छलन ही कविता है। और कॉलरिज ने कहा, सर्वोत्तम शब्दों का सर्वोत्तम क्रम ही कविता है। तो हम आगे सर ये जानना चाहेंगे, इससे पहले कि हम और प्रश्न ले, हमारे दर्शक बहुत सारे हैं जिन्होंने हमें प्रश्न भेजे हैं पहले से, तो हम उन दर्शकों का नाम लेना चाहेंगे क्योंकि उन दर्शकों ने अपना समय निकालकर हमें प्रश्न भेजा है।
जी।
रामपाल तोमर जी हैं टीजीटी हिंदी से, उनके अनुसार उन्होंने कहा है, क्या कविता को एक प्रश्न के साथ शुरू कर सकते हैं बच्चों में जिज्ञासा बढ़ाने के लिए?
जी जी। अलका जी, ये प्रश्न जो आए हैं वो दर्शकों ने भेजा है हमें पहले ही इस विषय को देखते हुए।
जी। जी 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 जी।
जी ठीक ठीक है। तो अच्छा है, हम अपनी चर्चा के दौरान इन प्रश्नों को ध्यान में रखेंगे।
जी।
आप इन प्रश्नों को पढ़ दें तो चर्चा के दौरान वो बातें आ जाएंगी।
जी। एक अन्य विद्यार्थी के अनुसार कविताकार कविताओं के बीच में प्रश्न क्यों पूछते हैं, क्या उनका कोई मकसद होता है? लोकेश भारद्वाज जी ने पूछा है, कविता शिक्षण में कवि को जानना कितना महत्वपूर्ण है? उपेंद्र शर्मा जी हैं जो टीजीटी शिक्षक हैं, उन्होंने पूछा है, does poems have mood, how to make students feel the same mood with which poet wrote the poem. Then Mihir हैं, टीजीटी हिंदी हैं, इन्होंने पूछा है, सर मैं हिंदी का टीचर हूं, परंतु मैं खुद कंफ्यूज हो जाता हूं ये जानने में कि कविता लिखने के लिए कवि ने किस तरह की संरचना और शैलीगत तकनीक का प्रयोग किया है। इसके अलावा एक विद्यार्थी हैं कक्षा सात के केंद्रीय विद्यालय के, उन्होंने पूछा है कि सर मेरी मैडम क्लास में कविता बिना किसी एंथुजियाज्म के समझा देती हैं और अंत में कंक्लूजन भी नहीं बताती, जबकि परीक्षा में कविता का सार पूछा जाता है।
जी जी जी।
प्रभूति नायक जी हैं, उन्होंने पूछा है कि आकलन करते समय किस तरह का डेटा एकत्रित करना चाहिए और कैसे। तो ये बहुत सारे प्रश्न हैं और इस चर्चा में हम इन प्रश्नों को शामिल करेंगे।
ओ जी।
तो सर आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत सारे प्रश्न आ गए हैं अलका जी, और आज तो लग रहा है कि प्रश्न उत्तर दिवस ही होने वाला है।
जी। जी।
इतने सारे प्रश्न हैं, इन प्रश्नों का उत्तर दिया जाए तो वो भी काफ़ी होगा इस चर्चा को परिपूर्ण करने के लिए।
हम्म हम्म।
जो प्रश्न पूछे गए हैं उनमें से अधिकांश प्रश्नों का उत्तर जवाब आपको मिल जाएगा जब मैं कविता पर अपनी बात आगे बढ़ाऊंगा।
उसके विमर्श पर अपनी बात आगे करूँगा। कुछ और भी बातें हैं जो इसके दौरान इन प्रश्नों के अलावा भी खास करके आकलन वाले हिस्से में भी आप जब आएंगे तो बहुत सारी नई अवधारणाएं और जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका भी जवाब वहाँ पर आपको मिलेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
अभी हम चर्चा कर रहे थे कि संस्कृत विद्वानों के अनुसार, हिंदी के आलोचकों के अनुसार और अंग्रेजी के आलोचकों के अनुसार कविता के बारे में क्या धारणाएं हैं।
जी।
और आपने देखा होगा कि इन सारी अवधारणाओं में कुछ बातें जो एक सी दिखती हैं वो ये कि सबने शब्द और अर्थ के संबंध पर बल दिया है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
शब्दार्थौ सहितौ काव्यम।
हम्म हम्म हम्म।
अज्ञेय ने तो ये कहा है कि कविता सबसे पहले और अंत में शब्द ही है।
जी।
तो शब्द और अर्थ के संबंध को लेकर काफ़ी तवज्जो दिया गया है कविता, एक बात। दूसरी बात कि हमारे मन में बहुत सारी बातें आती हैं जाती हैं, लेकिन सारी भावनाएं सारी संवेदनाएं कविता नहीं बनती हैं।
हम्म हम्म।
तो इन परिभाषाओं में यह भी दिखाई पड़ता है कि हमारे अंदर जो संवेदनाएं हैं वो उपयुक्त शब्दों का चयन कर जब बाहर आती हैं तो वो कविता रूप लेती हैं। जाहिर सी बात है कि शब्द जब बाहर आते हैं, शब्द जब कविता रूप में अभिव्यक्त होते हैं तो कविता की संरचना अलग होती है कहानी से, निबंध से, संस्मरण से या रेखा चित्र से।
हम्म हम्म।
तो एक शिक्षक को या एक पढ़ने पढ़ाने वाले के दिमाग में, मन मस्तिष्क में ये स्पष्टता जरूर होनी चाहिए कि कविता की संरचना कैसे बाकी विधाओं से भिन्न है।
जी बिल्कुल। हम्म।
इसकी स्पष्टता अगर आपके दिमाग में होगी तभी आप अपने विद्यार्थियों को भी समझा पाएंगे कि कविता में क्या-क्या भिन्नताएं हैं, कविता की क्या-क्या खासियत है।
हम्म हम्म।
और इन परिभाषाओं का उल्लेख इसीलिए इस चर्चा के संदर्भ में, इस विश्लेषण के संदर्भ में किया गया है।
जी।
पढ़ने पढ़ाने वालों को ये बात समझना चाहिए कि शब्द अर्थ का संबंध सिर्फ कविता में शब्द और अर्थ तक ही निहित नहीं होता है।
हम्म हम्म।
कविता में जो एक अलग तरह की लय बनती है वो भी शब्दों के कारण ही बनती है, जिसको आप बोलते हैं प्लेसमेंट ऑफ वर्ड।
हम्म हम्म।
जब कहते हैं वाक्यम रसात्मकम काव्यम, तो वाक्य की संरचना अलग होती है गद्य से, पद्य में, कविता में।
हम्म हम्म।
तो आप शब्दों का उपयोग ऐसा करते हैं, आप वाक्यों का उपयोग ऐसा करते हैं, शब्दों को ऐसे जगह पर रखते हैं कि आधुनिक कविता में भी जहाँ पर छंद मौजूद नहीं है।
जी।
प्राचीन कविताओं में तो छंद है, तुक है, इनको अगर आप देखेंगे तो ये आपको प्राकृतिक रूप से ही
जी। हम्म हम्म। हम्म।
लय में दिखाई पड़ेंगे, तुक में दिखाई पड़ेंगे।
लयबद्ध। जी। जी।
आप तुलसीदास को उठा लें, कबीरदास को उठा लें, मीराबाई को उठा लें, कोई भी पद उठा लें, मीराबाई, कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास, वो एक तुक में और लय में दिखाई पड़ेंगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
नई कविताओं में भी कहीं-कहीं आपको लय और तुक दोनों एक साथ दिखाई पड़ेंगे।
हम्म हम्म।
लेकिन कुछ कविताएं ऐसी होती हैं जिनमें शब्दों के ना छंद होता है ना तुक होता है, लेकिन शब्दों के उपयुक्त प्रयोग के कारण कविता में लय बनती है।
जी।
तो हमें ये समझना होगा, पढ़ने पढ़ाने वालों को भी ये समझना होगा कि ये लय कैसे कविता में सृजित हो रही है, कैसे बन रही है, और इसके लिए ज़रूरी है कि आप कविता की संरचना को समझें और जानें, छंद को भी जानें और छंद मुक्त कविता को भी जानें, दोहा छंद भी समझें, रोला छंद भी समझें, चौपाई भी समझें, और साथ ही जो मुक्त छंद की कविताएं अभी आज के समय में लिखी जा रही है, आधुनिक संदर्भ में लिखी जा रही है, आप उनको भी समझें कि इनमें रिदम कहाँ से आ रहा है, इनमें लय कहाँ से सृजित हो रहा है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। आधुनिक समय। जी। जी। हम्म हम्म हम्म। कहीं ना कहीं शब्दों को ही माला में पिरो के वो एक तरह से प्रस्तुत करते हैं आधुनिक कविता में।
जी। जी, जी। जैसे उदाहरण के लिए आप चाहें तो ध्वनि कविता चला सकती हैं।
जी।
आज हम जब पूरी कविता पर चर्चा करेंगे तो ध्यान में ध्वनि कविता को अवश्य रखेंगे। ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता है और इस कविता के माध्यम से हम आगे बाकी सारी बातों को आगे बढ़ाएंगे।
जी। हम्म।
यहाँ आप देखें कि कोई तुकबंदी नहीं है, कोई छंद उस तरह से नहीं है, मुक्त छंद की कविता है, लेकिन कविता कविता बन पाई है अपने शब्दों के उपयुक्त प्रयोग की वजह से।
जी। जी।
उसका प्रयोग कुछ इस तरह से किया गया है, अभी न होगा मेरा अंत, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत।
हम्म हम्म।
आप आगे भी चलेंगे तो शब्दों का इस तरह से प्रयोग किया गया है जैसे व्याकरण के नियम के अनुसार गद्य में नहीं किया जाता है, और इसीलिए उसमें एक आंतरिक लय सृजित हुआ है।
हम्म। जी।
तो एक तो ये स्पष्टता हमारे दिमाग में होनी चाहिए कविता की संरचना को लेकर कि कविता कैसे बनती है, क्या है कविता, कैसे बाकी विधाओं से ये अलग है, कैसे शब्दों के माध्यम से कवि चित्र तैयार करते हैं जिसको बिंब, प्रतीक आदि कहते हैं, कैसे आंतरिक लय का सृजन होता है, कैसे शब्द और अर्थ एक दूसरे से जुड़े होते हैं, शब्द अलग नहीं होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अक्सर आप देखते हैं कि पढ़ने पढ़ाने के दौरान शब्दों, कठिन शब्दों का अर्थ बताने की कोशिश की जाती है, पर वो शब्द अलग नहीं होते हैं कि आप किसी डिक्शनरी से देख के किसी शब्द का अर्थ बताते हैं।
हम्म हम्म।
जब तक आप संदर्भ में नहीं देखेंगे तो उन शब्दों का अर्थ स्पष्ट नहीं होगा। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि कविता अगर आप उपयुक्त पाठ कर दें तो आगे पीछे के संदर्भ से ही विद्यार्थी उन शब्दों के अर्थ का अनुमान लगा लेता है, चाहे शब्द कठिन ही क्यों ना हो।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ये स्पष्टता होनी चाहिए। दूसरी स्पष्टता एक और बात मैं आ, कहना चाहूँगा कि अक्सर ये सवाल मेरे सामने आता है और जो अलग-अलग ट्रेनिंग प्रोग्राम प्रशिक्षण के दौरान भी सवाल पूछे जाते हैं कि कविताएं क्यों लगाई जाती हैं या क्लास रूप में हम अपने विद्यार्थियों को कविता क्यों पढ़ाते हैं।
हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
अक्सर ये बात सामने उठता है।
क्वेश्चन उठता है कि हम्म।
तो निश्चित रूप से चाहे टेक्स्ट बुक हो या क्लासरूम में पढ़ने पढ़ाने की बात हो, कुछ न कुछ उद्देश्य तो निहित होता है, तभी कविता को लेकर हम अपने विद्यार्थियों के बीच में जा रहे हैं और क्लासरूम में जा रहे हैं।
हम्म।
सुनना, पढ़ना, लिखना, बोलना, इन सारे कौशलों की बात की जाती है।
जी।
तो इन कौशलों पर तो हम काम करते हैं, इन कौशलों पर बाकी विधाओं में भी काम करते हैं, लेकिन कविता की कुछ खासियत है, जिन खासियत को, जिन विशेषताओं को हम अपने विद्यार्थियों को बताना चाहते हैं और चाहते हैं कि विद्यार्थियों के अंदर जो लय सृजित करने की भावना है।
हम्म। हम्म।
आप देखिए कि जिस दिन से एक विद्यार्थी या एक बच्चा पैदा होता है, उसके अंदर एक लय होता है। वो बाल गीत के रूप में आप देख सकते हैं, वो गाना गाता है, लोरी सुनना चाहता है या इस तरह के और क्रियाकलाप करना चाहता है जिसमें आपको लय दिखाई पड़े।
जी। हम्म।
तो इसका मतलब उसके अंदर कहीं ना कहीं वो लय की भावना, वो तुकबंदी, वो रचनात्मकता, वो कल्पनाशीलता, वो इमेजिनेशन मौजूद है।
हम्म। जी। हम्म।
हम जब कविता पढ़ाते हैं तो इन सारी भावनाओं को अवकाश भी देते हैं और विस्तार भी देते हैं कि अगर वो भावनाएँ सीमित हैं तो उन आधार पर उन कविताओं को ध्यान में रखते हुए और संवेदनशीलता के साथ, रचनात्मकता के साथ उन भावनाओं का विस्तार हो।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये तो एक व्यापक बात हो गई, लेकिन कुछ टारगेटेड, पिन पॉइंटेड जिसको बोलते हैं, बातें भी होती हैं जिसका उल्लेख किया जाता है कविता पढ़ने पढ़ाने के उद्देश्य के रूप में।
हम्म। जी। जी।
तो एक शिक्षक के समक्ष एक पढ़ने पढ़ाने वाले को और पढ़ने वाले को भी कविता की संरचना की समझ होनी चाहिए, एक बात।
हम्म।
दूसरी बात, वह कविता क्यों पढ़ा रहे हैं और क्लासरूम में कविता लेकर क्यों जा रहे हैं, कैसे बाकी विधाओं से अलग ट्रीटमेंट उसका करना है, ये स्पष्टता भी उसके मन मस्तिष्क में होने चाहिए।
हम्म।
और तीसरी बात जो अभी प्रारंभ में ही मैं कर रहा था कि सीखने के प्रतिफल एक नई अवधारणा है, जिसके अनुसार हर कक्षा में अब ये तय कर दिया गया है।
हम्म।
जैसे क्लास कक्षा आठ का उदाहरण, चूँकि ध्वनि आठवीं की कक्षा की कविता है, इसलिए मैं आठवीं की बात कर रहा हूँ।
जी। हम्म।
आठवीं कक्षा में ये तय कर दिया गया है, आप तय ही कह सकते हैं इसका, बल्कि मैं कहूँगा कि उल्लेख किया गया है लर्निंग आउटकम नामक डॉक्यूमेंट में कि आठवीं कक्षा को पास करने के बाद हिंदी विषय में कोई विद्यार्थी इन इन चीज़ों को जानेगा, इसका उल्लेख किया गया है।
जी। जी।
जैसे वह अपनी समझदारी से किसी कविता को देखकर उसका अर्थ लगा सकता है, उसका विश्लेषण कर सकता है, उस पर अपनी राय व्यक्त कर सकता है। ये आप कह सकते हैं सीखने के प्रतिफल के एक बिंदु है।
जी।
और उसी डॉक्यूमेंट में प्रक्रिया का भी उल्लेख किया गया है कि इस बिंदु को प्राप्त करने के लिए कि कविता पढ़ने पढ़ाने में उसकी रुचि पैदा हो, इसको जानने के लिए आ, कुछ प्रक्रियाएँ की जाएँगी।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
या मान लीजिए वो किसी कोई कविता उसके सामने आती है तो उस पर वो उसका विश्लेषण करता है और अपने विचार अभिव्यक्त करता है।
हम्म
ये सीखने का प्रतिफल है। तो अब उसके लिए जो प्रक्रिया की जाएगी उसका भी उल्लेख किया गया है। तो एक शिक्षक को पढ़ते पढ़ाते हुए जब आप कविता को लेकर कक्षा में जाएँगे तो इन तीनों बिंदुओं पर स्पष्टता होनी चाहिए।
हम्म हम्म।
पहला, जिसका उल्लेख हम अभी कर चुके हैं परिभाषा के रूप में और उसकी संरचना की समझ, कैसे कविता भिन्न है, अवधारणात्मक और संरचनात्मक समझ।
जी। पढ़ने जी। हम्म हम्म। अन्य विधाओं से।
दूसरा कि कविता पढ़ने पढ़ाने का क्या उद्देश्य है, आप चाहें तो उसको चला दें।
जी। उद्देश्य है। जी। जी।
और तीसरा, सीखने के प्रतिफल। इन तीनों बिंदुओं को ध्यान में रखकर एक शिक्षक को और विद्यार्थी को भी मैं कहूँगा या किसी भी पढ़ने पढ़ाने टीचर ट्रेनर्स को भी कक्षा में लेकर जाना चाहिए।
हम्म हम्म।
उस पर क्लैरिटी है, उस पर स्पष्टता है तो आप किसी भी कविता के साथ उपयुक्त कक्षा में व्यवहार करेंगे, उसके साथ न्याय कर सकते हैं, क्योंकि आपके दिमाग में, आपके मन मस्तिष्क में स्पष्ट है कि आपको कक्षा में जाकर अपने विद्यार्थियों के साथ क्या करना है।
न्याय कर सकते हैं। जी। जी। हम्म हम्म।
तो आप एक्टिविटी भी उपयुक्त तय करेंगे, गतिविधि भी उपयुक्त बनाएँगे, प्रोजेक्ट भी उपयुक्त बनाएँगे और प्रश्नों को पूछने का तरीका भी आपका रचनात्मक होगा।
हम्म हम्म। जी।
अगर ये सारी बातें आपके ध्यान में नहीं होंगी तो आप बस परीक्षा की दृष्टि से कविता को क्लास में लेकर जाएँगे, कुछ प्रश्नों का उत्तर बताएँगे और वापस आ जाएँगे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म जी।
और अगली बार उसी कविता को पढ़ने के लिए या वैसी ही दूसरी कविता को पढ़ने पढ़ाने के लिए बच्चों को उतनी ही मेहनत करनी होगी, या यूँ कहें कि प्रश्नों का उत्तर रट कर जाना होगा।
हम्म
अभी जो एक प्रश्न हमारे समक्ष आया था, एक विद्यार्थी चिंता व्यक्त कर रहा था कि कुछ समझ में नहीं आता है, पर क्लास में तो जाकर प्रश्न का उत्तर लिखना होता है और प्रश्न का उत्तर सार के रूप में होता है, तो हमारे समझ में बात नहीं आती है।
हम्म जी। हम्म। जी। जी। हम्म हम्म हम्म।
अब सीबीएसई ने भी ये करना प्रारंभ कर दिया है, जो प्रश्न पूछने की एजेंसी है और प्रश्न तैयार करने की सारी जिम्मेदारी और परीक्षा की जिम्मेदारी उनके ऊपर है, तो उन्होंने भी आप नए तरह के रचनात्मक प्रश्न
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
लेने प्रारंभ कर दिए हैं, वो देना प्रश्न पत्रों पर प्रारंभ कर दिया है।
जी।
तो अब सिर्फ रटने मात्र से काम नहीं चलेगा, आप आगे आगे देखेंगे ये प्रवृत्ति और भी बढ़ेगी।
हम्म हम्म हम्म।
तो सिर्फ रटने से आपका काम नहीं चलेगा, आपको अपनी समझ पर काम करना होगा। स्टूडेंट को भी, टीचर, शिक्षक, विद्यार्थी दोनों किसी विषय की समझ बनाएँ, ना कि प्रश्न उत्तर या उस खास अध्याय को लेकर कक्षा में कुछ प्रश्न तैयार कर लें, कुछ उत्तर तैयार कर लें और याद कर लें।
हम्म हम्म। हम्म।
तो ये तीन बातें हैं जिनका ध्यान हमें रखना है। आप चाहें तो कविता पढ़ने पढ़ाने का उद्देश्य स्क्रीन पर लगा हुआ है, चला दें ताकि हमारे दर्शक भी जान जाएं, शिक्षक विद्यार्थी भी, कि कविता पढ़ने पढ़ाने का आखिर उद्देश्य है क्या।
जी। जी। जी।
जी, तो आप
तो कविता पढ़ने पढ़ाने के उद्देश्य के बारे में हमने बात की, हमने लर्निंग आउटकम्स की बात की। तो सर हम जानना चाहेंगे कि एक शिक्षक कक्षा में जाता है, उससे पहले उसको क्या तैयारी, जिसे हम प्रीवियस नॉलेज टेस्ट करना या पूर्व तैयारी एक शिक्षक की क्या होनी चाहिए?
जी। जी जी। देखिए अगर आपके ध्यान में उद्देश्य है, लर्निंग आउटकम है, सीखने के प्रतिफल है और कविता की पूरी संरचना को आप ठीक तरीके से समझते हैं, तो आपकी पूर्व तैयारी भी बिल्कुल फोकस्ड होगी, साफ होगी और उसकी योजना बनाने में भी आपको दिक्कत नहीं आएगी।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
अब ध्वनि कविता को लेकर आप चाहें तो ध्वनि कविता भी चला दें और फिर हम पूर्व तैयारी वाले स्लाइड पर आएंगे।
जी।
तो पढ़ने पढ़ाने की जो पूर्व तैयारी है
हम्म।
उसको पहले ही पूर्व तैयारी चुकी है, इसलिए कविता पढ़ने पढ़ाने से पहले ही आपको वो एक्सरसाइज कर लेना होता है, वो तैयारी कर लेनी होती है।
हम्म हम्म।
तो पूर्व तैयारी में बहुत सारी ऐसी बातें निहित होती हैं जो कक्षा में पढ़ने पढ़ाने के दौरान जो योजनाएं हैं, गतिविधियां हैं, वो भी शामिल हैं।
हम्म।
साथ ही एक महत्वपूर्ण बात ये होती है कि एक शिक्षक अपनी जानकारी उस पाठ को पढ़ाने के लिए अपनी जानकारी को किस स्तर तक ले जाए।
हम्म हम्म। जी।
जैसे ध्वनि कविता है, अब ध्वनि कविता जो लगी हुई है पाठ्य पुस्तक में वसंत भाग तीन में, वो एक संपादित कविता है, वो पूरी कविता नहीं है।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
तो अब चूंकि पूरी कविता नहीं है तो संपादन के कारण कहीं-कहीं रसभंग होना या आप कह सकते हैं भाव भंग होना, वो आपको दिखेगा।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन एक शिक्षक की भूमिका ये है कि उस संपादित कविता के साथ-साथ उस पूरी कविता की भी जानकारी इकट्ठा करे।
जी।
वो निराला के बारे में भी, व्यक्तिगत जीवन के बारे में भी और साहित्यिक जीवन के बारे में अगर जानकारी है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो निराला रचनावली पढ़ें या इस तरह की अन्य रचनाओं को पढ़ें और वो पूरी जानकारी प्राप्त करें निराला के बारे में भी और ध्वनि कविता की असंपादित, जो संपादित नहीं है उस पूरी कविता को भी पढ़ें ताकि आगे पीछे का संदर्भ बिल्कुल स्पष्ट हो।
जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तभी वो कविता को ठीक तरीके से अपने विद्यार्थियों के बीच प्रस्तुत कर पाएंगे। अब आप चाहें तो पढ़ने पढ़ाने के पूर्व तैयारी की जो एक सूची तैयार की गई है उस सूची को दर्शकों के समक्ष रखें, शिक्षकों और विद्यार्थियों के समक्ष, तो उनको स्पष्ट हो जाएगा कि इस कविता, उदाहरण के रूप में जो कविता हमने ली है, उसके लिए क्या-क्या तैयारी करने की आवश्यकता है।
जी। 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 हम्म। हम्म। जी।
तो पहली आवश्यकता तो आप देखें, जिसका उल्लेख मैं कर रहा था कि कविता का जो असंपादित रूप है उसको शिक्षक पढ़ें, और अपने जानकारी में, अपने संज्ञान में रखें।
हम्म। हम्म।
दूसरा, चूँकि आजकल आईसीटी का ज़माना है तो आप आईसीटी का उपयोग खासकर कविता के क्षेत्र में ज़रूर करते हैं।
जी बिल्कुल। हम्म हम्म।
वो इसलिए भी कि कविता में शब्दों के माध्यम से चित्र बनाया जाता है, ध्वन्यात्मकता होती है शब्दों में और चित्रात्मकता होती है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो जो इमेजेस बनते हैं उनको आप कविता चित्र के माध्यम से दिखा सकते हैं।
हम्म
जैसे ध्वनि कविता से जो दृश्य हमारे सामने उपस्थित होता है, या मान लीजिए बादल राग निराला की कविता है, उससे जो एक चित्र हमारे समक्ष तैयार हो रहा है, या सुमित्रानंदन पंत की कविता है ग्रामश्री, उससे जो हमारे समक्ष एक चित्र उपस्थित हो रहा है, उसको हम वीडियो के माध्यम से इंटीग्रेट कर, चित्रों को एकीकृत कर और कविता पाठ कर साथ-साथ चला सकते हैं।
हम्म हम्म।
और जिन दृश्यों को, जिन दृश्यों का अनुमान विद्यार्थी शब्दों के माध्यम से नहीं कर पाते हैं या नहीं कर सकते हैं, वो उन चित्रों को देखकर उन, उन, उन दृश्यों का अनुमान लगा पाएंगे।
जी।
तो
इससे कहीं ना कहीं सृजनात्मकता भी बढ़ती है, बच्चों की भी और शिक्षकों की भी।
जी जी बिल्कुल सही कहा आपने कि सृजनात्मकता और रचनात्मकता तो बल मिलता ही मिलता है, साथ ही कोई दक्षिण भारत का विद्यार्थी है, कोई उत्तर भारत का विद्यार्थी है, कोई पहाड़ का है, कोई समुद्र का है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
समुद्र वाले ने हो सकता है पहाड़ का दृश्य न देखा हो और पहाड़ वाले ने हो सकता है समुद्र का दृश्य नहीं देखा हो।
देखा ना हो, हाँ।
तो पंत की कविता को पहाड़ वाले बच्चे विद्यार्थी तो बहुत आसानी से समझ लेंगे, लेकिन उसी कविता को, उसी दृश्य को शब्दों के माध्यम से समझने में कल्पना और अनुमान की भी एक सीमा होती है।
हम्म हम्म। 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 जी।
एक सीमा के बाद वो चूक जाती है।
हम्म हम्म।
अगर हमसे आपसे कोई कहे कि भाई आप चांद पर क्या होता है इसका अनुमान लगाएं तो मुश्किल होगा।
हम्म हम्म। जी।
चांद इसलिए कह रहा हूं कि चांद एक प्रतीक है जो हमारे समक्ष नहीं आया है वो दृश्य, उसका अनुमान लगाना कठिन है।
हम्म हम्म।
अगर किसी ने बर्फबारी नहीं देखी हो कभी किसी रूप में, तो बर्फबारी के दृश्य और उसके प्रभाव का अनुमान लगाना कठिन है।
हम्म जी।
तो ये जो आईसीटी है वो हमें दो तीन सुविधाएं प्रदान कर देता है कि एक तो इन दृश्यों को साक्षात्कार कर सकता है और जो अलग-अलग किस्म के बच्चे हैं वो उन दृश्यों का अनुमान, उनका साक्षात्कार कर सकते हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
एक दूसरी बात की इससे पाठ की भी सुविधा मिलती है।
हम्म हम्म।
कविता का पाठ जरूरी नहीं है कि हर कोई बेहतर करे, और कविता का प्राण पाठ में ही निवास करता है।
हम्म हम्म।
अगर आपने अच्छा पाठ कर दिया तो आधे से अधिक कविता समझ में आ जाती है।
जी।
जो अनपढ़ व्यक्ति है उसके सामने भी आप एक अच्छा पाठ करें तो समझ में आ जाएगी बात।
हम्म हम्म। हम्म।
तो अभी एक प्रश्न भी आया था, आपने पहला प्रश्न ही बल्कि था कि पाठ का क्या महत्व है और हम प्रश्न का भी क्या महत्व है, ये दोनों बातें सामने आई थी।
जी। हम्म हम्म हम्म। प्रश्न अ, जी जी।
तो प्रश्न और पाठ दोनों की चर्चा करते रहना चाहिए, की जानी चाहिए।
हम्म जी।
तो ये पूर्व तैयारी की बात सामने आ गई। आप एक पूरी सूची है, इसको देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं।
हम्म। जी।
अब आप आए कि कविता को पढ़ने पढ़ाने के लिए कैसे हम आकलन को अपना सहारा बना सकते हैं।
जी।
आकलन को लेकर मूल रूप से हमारी धारणा यह है कि आकलन कोई अलग से वस्तु नहीं है, कोई अलग से की जाने वाली चीज़ नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म।
यह हमारे शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का अनिवार्य हिस्सा है आकलन।
जी।
इसलिए जो भी आकलन हो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होना चाहिए। सिर्फ प्रश्न और उत्तर लिखना उद्देश्य नहीं हो सकता है।
जी। हम्म।
हमने जो लर्निंग आउटकम तय किए हैं, हमारा जो पढ़ने पढ़ाने का उद्देश्य है और कविता की संरचना की जो समझ है, वो सब रिफ्लेक्ट होना चाहिए, प्रतिबिंबित होना चाहिए हमारे आकलन के दौरान।
हम्म, हम्म। हम्म। जी।
और इसीलिए कहते हैं कि कविता का आकलन और भी मुश्किल और रचनात्मक होना होता।
हम्म, बिल्कुल।
कविता के आकलन का विषय मुश्किल तो मैं नहीं कहूँगा, संवेदनशील है और इसमें रचनात्मकता की पर्याप्त गुंजाइश होती है।
हम्म, हम्म।
इसलिए एमसीक्यू जैसे प्रश्न इसमें हमारी सहायता नहीं करते हैं।
हम्म। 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 तो जैसा आपने कहा कि रचनात्मक कविता जिस तरह से होती है उसी तरह से रचनात्मक आकलन भी होना चाहिए, लेकिन अ, समय का अभाव है, हम इसी विषय को हम आगे भी बढ़ाएँगे अपने नेक्स्ट एपिसोड में।
अब जी।
आपका बहुत-बहुत स्वागत होगा कि आप इस चर्चा को आगे बढ़ाएँ अपने नेक्स्ट एपिसोड में।
जी जी जी। मैं चाहूँगा कि एक बार आप काव्यबोध और आकलन वाला पूरा स्लाइड चला लें, ताकि हमारे दर्शक ये देख लें कि कैसे प्रश्नों के माध्यम से रचनात्मक तरीके से हम आकलन कर सकते हैं।
जी। जी।
ये पूरी सूची उनके समक्ष आ जाए। तो एक बार आप ये स्लाइड को अवश्य चला दें शुरू से लेके आखिर तक, ताकि हमारे दर्शक पढ़ लें, देख लें और ये समझें कि आकलन के माध्यम से कैसे हम शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकते हैं।
जी।
जैसे अभी न होगा मेरा अंत, इसमें हम प्रश्न पूछ सकते हैं कि मेरा से आपका क्या आशय है, इसी तरह से अंत से क्या आशय है।
जी। जी, जी, बिल्कुल।
तो हम प्रश्न भी पूछेंगे और प्रश्न के उत्तर के सहारे शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया को भी आगे बढ़ाएँगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
अभी ना होगा मेरा अंत अलग-अलग विद्यार्थियों पर अलग-अलग प्रभाव डाल सकता है, तो हम उस विषय को भी लिखने के लिए कह सकते हैं और दे सकते हैं कि अभी ना होगा मेरा अंत से तुम्हारा क्या मतलब है, तुम्हारा क्या मतलब है।
हम्म। जी, जी।
डायरी फॉर्म में भी लिखवा सकते हैं, अनुच्छेद रूप में लिखवा सकते हैं।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह की तमाम गतिविधियां हमने इसमें एक साथ डाली हैं। आप इसको देखें, पढ़ें तो आपके समझ में आ जाएगा कि ध्वनि कविता को कैसे रचनात्मक रूप से आकलन भी करेंगे साथ-साथ और शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया को भी हम आगे बढ़ाएंगे।
जी। तो इस एपिसोड को दर्शक दोबारा यूट्यूब पे भी देख सकते हैं और समझ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
धन्यवाद अलका जी, धन्यवाद।